हाई फ्रेंग्स, स्नैक्स में पकोड़ा तो सभी को बसंदे, इसलिए आज हम बनाएंगे एक डिफरेंट टाइप का पकोड़ा, वो भी डुडल से, जो घर पे बनाना एक दम इसी है, मैं हूँ संगीता और आप देख रहे हैं माई किचन वे संगीता क्रिस्पी नूडल्स पकोड़ा बनाने के लिए हमें कौन-कौन से इंग्रीडियन्स जरूरी है, चलिए देखते हैं एक नूडल्स, आप किसी तरह का नूडल्स यूज़ कर सकते हैं वन एक, फोर टेबल स्पून बेसन, वन कप रिफाइंट ओयल, कोरियेंजर, क्यूमिन और रेट चिली का एक मिक्स्चर जो आप पीस्ते घरबे भी बना सकते हैं नमक, स्वादनुसा, वन टेबल स्पून ब्लैक पेपर तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं, आज की इजी रेसिपी, रिस्पी नूडल्स पकोड़ा पहले हम नूडल्स को बॉइल करेंगे आप देख रहे हैं, नूडल्स एकदम बॉइल हो चुका है अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडियन्स सेकेक करके मिस्स करेंगे पहले हम डालेंगे इसमें एक, एक को मिक्स कर लिया है अब हम डालेंगे, फिर हम डालेंगे भुना हुआ मसाला आप यहाँ पर कोई भी मसाला उज़ कर सकते हैं अब हम डालेंगे वेसे और सुवादानुचार नमाक अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब हम छोटा छोटा बॉल बनाके फ्राई करेंगे अब हम इन बॉल्स को ऑईल में लिले से डालेंगे और फ्राई करेंगे अब हम इन्हें कुछ देखता प्राई करेंगे आप देख रहे हैं कि हमारा पकोड़ा एकदम ब्राउन हो गया है तो आप हम इसे एक एक करके निकाल लेंगे और तो आज का हमारा रिसिपी प्रिस्पी निलूस पकोड़ा डिली हो गया है आप इसे चट्नी या तुरी सॉस के साथ सर्व कर शकते हैं हम यहां पर धन्या की चट्नी इस गर रहे हैं उमीद करते हूं कि आज की रिसिपी आपको पसंदाई हो और आप इसे घर पे जरूर ट् यहां अज सकत टो कुछ कर दो हैं यहां इसे एंजित क की रिसे मैं यह तुछ्ट हैं हैं प्रICK को चट्ट हैं यहां और आपको खंटे आपको पार कहिं हमारा है उंसरियर के साथ्नी इसित लोरेय अजया के बहारी प्रूर किए 12 म अहल चूदर को बहारीं की और बहारा हैं